So the question we have is determine if the points 1 comma 5, 2 comma 3 and minus 2 comma minus 11 are collinear. यानी कि एक तरह से हमें ये बताना है कि तीन पॉइंट्स हमें गिवन है, तो तीन पॉइंट्स ये भी हमें डिटरमाइन करना है कि क्या ये कोलिनियर है या नहीं है। तो तीन पॉइंट्स हम सबसे पहले मार्क कर लेते हैं। लाइक हमारा एक ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट है हमारा बी और ये पॉइंट है हमारा सी। और ए के कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास वन कॉमा फाइव, बी के कोऑर्डिनेट्स हैं two comma three and C के कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास minus two comma minus eleven. हमें ये बताना है क्या ये तीनों पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन में है या नहीं है। कोलिनियर का यहाँ पर यही मतलब है। स्ट्रेट लाइन में कब होंगे? स्ट्रेट लाइन का मतलब है कि अगर हम A B plus B C करें तो वो ए सी के इक्वल आना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ऑफकोर्स वो तीनों पॉइंट्स जो होंगे वो कोलिनियर होंगे, और अगर ऐसा नहीं होता तो वो तीनों पॉइंट्स कोलिनियर नहीं होंगे। सो स्टार्ट करते हैं इसे ही। सो, सबसे पहले अगर हम कैलकुलेट करें तो यहाँ पर हम हमें सिर्फ डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा। डिस्टेंस किस किस का, एक बार तो हमें ए बी का डिस्टेंस कैलकुलेट करना होगा, एक बार हम बी सी का डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे, एक बार डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे ए सी का। सो डिस्टेंस फॉर्मूला आपको पता है, दैट इज़ अगर हम डिस्टेंस फॉर्मूले की बात करें तो वो आपको पता है वो है x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। ये होता है हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला। इसका यहाँ पर हम यूज़ करेंगे, लाइक अगर हम ए और बी पॉइंट्स लेते हैं तो वन यानी कि एक्स वन वाई वन हमारा ए हो जाएगा, एक्स टू वाई टू हमारा बी हो जाएगा। तो इस अकॉर्डिंग हम वैल्यूज़ पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा रूट वन माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस नेक्स्ट हो जाएगा यहाँ पर फाइव माइनस थ्री का होल स्क्वायर, और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास वन प्लस फोर जो कि होगा रूट फाइव के इक्वल। नेक्स्ट अगर हम बी सी यहाँ पर कैलकुलेट करें तो बी सी के केस में जो बी के पॉइंट्स हैं वो एक्स वन वाई वन हो जाएंगे एंड सी के जो पॉइंट्स हैं वो एक्स टू वाई टू हो जाएंगे। सो इस अकॉर्डिंग फॉर्मूले में जब हम पुट करेंगे तो हमारे पास आएगा like two minus minus two हो जाएगा टू प्लस टू का whole square plus next three minus minus eleven यहाँ पर हो जाएगा थ्री प्लस इलेवन का होल स्क्वायर जो कि हमारे पास आएगा that is four square sixteen and next fourteen square one ninety six, that is जिसे हम सम कर देंगे तो ये डायरेक्टली हमारे पास आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेल्व और that is under root two hundred twelve. अब हम ये चेक करते हैं कि क्या ये दोनों का जो सम आता है वो ए सी के इक्वल आता है या नहीं आता है। सो ए सी अगर हम कैलकुलेट करें तो उस केस में ए के जो पॉइंट्स हैं वो वन के अकॉर्डिंग होंगे एंड सी के जो पॉइंट्स हैं वो टू के अकॉर्डिंग होंगे, like x one y one and x two y two. So ये हो जाएगा हमारे पास root one minus minus two, ये हो जाएगा one plus two that is one plus two का whole square plus Next five minus minus eleven that is five plus eleven का होल स्क्वायर, जिसे हम सम कर देंगे और सम करके स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा नाइन प्लस सिक्सटीन का स्क्वायर, that is यहाँ पर डायरेक्टली हो जाएगा हमारे पास two fifty six and two fifty six plus nine हमारे पास आ जाएगा रूट टू सिक्सटी फाइव। अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि अगर हम ए बी और बी सी को ऐड करें तो वो ए सी के इक्वल नहीं आता, that is A B plus B C is not equal to A C. और अगर ऐसा होता है A B plus B C A C के इक्वल नहीं है तो we can say ये जो तीनों पॉइंट्स हमें गिवन है ये कोलीनियर नहीं है, not a collinear points.